हलो बेश्रीया माई लवर्स कैसे हो आप सब मैं स्तिबिंदास पसकलास चकास तो गाईज अमसा ऐसे ही रहो और खुश रहो तो गाईज कल के वीडियो में आप लोगों को एम 13 रोयल पास की रिवर्ट बताये थे आज की इस वीडियो में आप लोगों को एम 14 की रोयल पास की रिवर्ट बताऊंगी कि वन से लेके 50 आरपी में आप लोगों को कौन-कौन से रिवर्ट देखने को मिलेंगे और थोरा सा बेक्ग्राउंड नॉइस आपको ज्यादा कर लेना चलिए अब हम लोग यहां पर रिवर्ट की स्टार्टिंग करते हैं तो यहां पर जैसे ही एम 14 की रोयल पास आएगी तो फोस्ट आरपी पे जो आप लोगों को यहां पर आउटफित देखने को मिलेगा वह यहां पर आप लोग देख सकते हो उसी के साथ जो गन स् स्कीन देखने को मिलेगी उसके बाद नेक्स्ट हम लोग रिवर्ट की बात करें तो वैसे तो एम 14 की रिवर्ट अच्छे से अभी तक रिविल नहीं हुए बड़ आगे जाके होगे तो मैं आपको और भी वीडियो बना के दिखा दोंगे 15 पे आप लोग इमोट देख सकते हो जो कि स्ट्रेट डांस करके गाईज यहां पर इमोट है यह फ्री रोयल पास की अंदर मिल जाएगा उसके बाद आप लोगों को एम 14 का उतार मिल जाता है उसी के साथ आप लोगों को यहां पर एक औरनमेंट की स्कीन है यहां पर कुछ ग्रेनेट ऐसा कुछ है जो के और नीची की साइड यहां पर स्ट्रों ग्रेनेट की स्कीन है 23 आरपी पर आपको यहां पर गोगल मिल जाता है उसके बाद आप लोगों को नेक्स्ट यहां पर 25 आरपी पर एक आउटफित देखने को मिल जाएगा उसके बाद नेक्स्ट आम लोग यहां पर बात करें तो जोके यहाँ पर रोयल आरूम करके इमोट है और देखने में इमोट थोरा सा अच्छा लग रहा है उसके बाद नेक्स्ट आप लोगों को में रिवर्ड बता हूँ तो 35 आप लोगों को शॉटगन की स्कीन देखने को मिल जाएगे उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर हम लोग बात करें तो यहाँ पर चोटे मोटे रिवर्ड के बात 40 आर्पी पर एम की 47 की स्कीन है और नेक्स्ट आप लोगों को यहाँ पर 45 आर्पी पर एक हैडगेर देखने को मिल रहेगा और लास्ट में आप लोगों को दो आइटम मिलेगी तो वो दो भी मैठिक रहेगी मतलब जो 14 की रोयल पास है उसके अंदर आप लोगों को तीन मैठिक आइटम यहाँ पर देखने को मिल जाएगी उसके बाद गाईज यहाँ पर नेक्स्ट रिवर्ड की बात करें तो यहाँ पर आप लोग टायर रिवर्ड देख सकते हो जो कि मैंने पहले भी आपको बताये थे इस बाद आप लोगों को देखने को मिल जाता है जो कि आप लोग अच्छे से देख सकते हो उसके बाद नेक्स्ट गाइज यहाँ पर क्यूबी यू की तो Ace Master की अंदर आप लोगो को यहाँ पे मुझे जो मास्क है वो देखने को मिल जाएगा और उसके बाद अउतार जो के C3S3 का डॉमिनेटर अउतार है और कॉनकरर की फ्रेम है इसके बाद गैस यहाँ पे आप लोग यहाँ पे यह ओटिर सिजन के अंदर डायमॉन करते हो तो आपको यह हैडगेर मिलेगा पे इस वीडियो में बताने थे उसी के साथ मैंने आप लोगों को मैथिक आउटफिट्स भी बता दिये और उसी के साथ मैंने आप लोगों को टायर रिवर्ड भी बता दिये चले इनमें से जो भी रिवर्ड आप लोगों को अच्छा लगा हो वो मुझे आप लोग कमेंट करके जरूर बताना वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो लाइक शेर जरूर कर देना चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए ओके बाबाई and थैंक यू फोर वाच चेंग